कार। नेता का बेटा बोला, पापा मुझे भी राजनीति में उतरना है, कुछ टिप्स दीजिए। नेता बोला, बेटा राजनीति के तीन कठोर नियम होते हैं, चलो पहला नियम समझाता हूँ। नेताजी ने बेटे को छत पर भेज दिया और खुद नीचे आकर खड़े हो गए। नेताजी, छत से नीचे कूद जाओ बेटा। बेटा बोला, पापा इतनी ऊंचाई से कूदूँगा तो हाथ पैर टूट जाएँगे। नेताजी बोले, बेझिझक कूद जा, मैं हूँ ना, पकड़ लूँगा। लड़के ने हिम्मत की और कूद गया, पर नेताजी नीचे से हट गए। बेटा धड़ाम से औंधे मुँह गिरा। बेटा कराहते हुए बोला, आपने तो कहा था मुझे पकड़ेंगे, फिर हट क्यों गए? नेताजी बोले, ये पहला सबक, राजनीति में अपने पिता पर भी भरोसा मत करो।
No, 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 no.
Girlfriend boyfriend Facebook पर चैट कर रहे थे। गर्लफ्रेंड, मुझे एक चीज़ समझ नहीं आती कि यह बाबा जी का ठुल्लू क्या है। बॉयफ्रेंड बोला, अच्छा मैं समझाता हूँ, तुमने मुझसे अपने बर्थडे पर एक रिंग मांगी थी। गर्लफ्रेंड, हाँ तो? बॉयफ्रेंड, तो तुम्हें क्या मिला था? गर्लफ्रेंड, कुछ नहीं। बॉयफ्रेंड, इसे कहते हैं बाबा जी का ठुल्लू।
Oh no!
लड़का पढ़ाई में ध्यान नहीं लगाता था, सारा दिन फेसबुक पर लगा रहता था। एग्जाम में कम नंबर आने पर पापा ने उसे मारा। लड़का रोने लगा तो पापा बोले, सॉरी, चुप हो जा, अब से अच्छे से पढ़ना। लड़के ने पापा को एक कागज़ दिया, उसे मुट्ठी में भींचने के लिए बोला। पापा ने कागज़ लिया और मुट्ठी में भींचा। लड़के ने कागज़ को सीधा किया और पापा को दिखाकर बोला, अब इसे सारी बोलिए और देखिए इसकी सिलवटें जाती हैं या नहीं। पापा ने स्कूटर की चाबी देते हुए कहा, मेरा स्कूटर स्टार्ट कर। लड़के ने एक किक मारी पर स्कूटर स्टार्ट नहीं हुआ। पापा ने आकर जोर से चार किक मारी, स्कूटर स्टार्ट हो गया। पापा ने लड़के से पूछा, स्कूटर स्टार्ट कैसे हुआ? जोर से चार किक मारने से ना? लड़का, हाँ। पापा बोले, तू भी इस स्कूटर की तरह है, आइंदा तेरा फेसबुकिया ज्ञान मुझे मत देना। लड़की, इतने बेदर्द न बनो, इतना प्यार करने वाला तुम्हें पूरी दुनिया में कोई नहीं मिलेगा। लड़का, क्या तुम मुझसे सच में इतना प्यार करती हो? लड़की, हाँ, आजमा कर तो देखो, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकती हूँ। लड़का, सच? लड़की, हाँ। लड़का, चल फिर सैतालीस का पहाड़ा सुना फटाफट।
शराब की वजह से बर्बाद हो चुके शराबी ने कभी न पीने की कसम ली और घर से दारू की खाली बोतलें फेंकने लगा। पहली बोतल फेंक कर बोला, तेरी वजह से मेरी नौकरी गई। दूसरी फेंक कर बोला, तेरी वजह से मेरा घर बिका। तीसरी बोतल फेंक कर बोला, तेरी वजह से मेरी बीबी मुझे छोड़कर चली गई। चौथी बोतल उठाई तो वह भरी हुई निकली। शराबी बोला, तू साइड में हो जा, तू बेकसूर है।
No, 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 no.
एक मुर्गा था, बहुत जिद्दी था, अपने मालिक को बहुत परेशान करता था। मालिक ने तंग आकर एक दिन उसे एक टोकरी में बंद कर दिया, लेकिन मुर्गा तो जिद्दी था, पीछे से निकल गया। मालिक को फिर गुस्सा आया, इस बार उसने मुर्गे को पिंजरे में बंद कर दिया, लेकिन मुर्गा तो जिद्दी था, फिर पीछे से निकल गया। मालिक को इतना गुस्सा आया कि उसने मुर्गे को मारा, पकाया और खा गया, लेकिन मुर्गा तो जिद्दी था, फिर पीछे से।